High School Classes के यूट्यूब चैनल पे आपका स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं आपके समाजिक विज्ञान के समकालीन भारत का अध्याय फर्स्ट, ठीक है, जिसमें चैप्टर का नाम है भारत आकार और स्थिति। डियर स्टूडेंट, इस पार्ट से टोटल छः नंबर का प्रश्न आपके एग्जाम में आने वाला है और जो सेकेंड चैप्टर है आपका भारत का भौगोलिक स्वरूप, उसमें से चार नंबर का आने वाला है। यदि आप इस वीडियो को देख लेते हैं तो डेफिनेटली आपके दस नंबर कवर हो जाएंगे और जो क्वेश्चन आएगा इसी वीडियो में से आने वाला है, जैसा कि मैथ्स में आया है। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले देखते हैं एक एक अंक के प्रश्न। तो पहला प्रश्न हमारे सामने है, विश्व के क्षेत्रफल का कितना भूभाग भारत में है? मतलब टोटल जितना विश्व का प्रतिशत है तो भारत में कितना प्रतिशत है, भारत का प्रतिशत कितना है उसमें। तो आपको इसमें उत्तर लिखना है डियर स्टूडेंट दो दशमलव चार प्रतिशत, याद रखना है दो दशमलव चार। अगला प्रश्न है, भारत में कितने राज्य हैं? तो बच्चा बच्चा जानता है अट्ठाईस राज्य हैं, ठीक है, अट्ठाईस राज्य हैं। अगला प्रश्न है, देश का सबसे बड़ा केंद्र शासित क्षेत्र है। तो जब सबसे बड़े केंद्र शासित की बात होगी तो वहाँ पे आपका उत्तर होगा अंडमान निकोबार द्वीप समूह। कौन सा होगा डियर स्टूडेंट? अंडमान निकोबार द्वीप समूह। अब चलते हैं अगले प्रश्न पे। अगला प्रश्न है आप लोग का, कर्क रेखा किस राज्य से नहीं गुजरती? तो आपको पता है राजस्थान से गुजरती है, छत्तीसगढ़ से गुजरती है, त्रिपुरा से गुजरती है, लेकिन उड़ीसा से नहीं गुजरती, तो उड़ीसा आपका सही जवाब हो जाएगा। आपको क्या लिखना है? उड़ीसा लिखना है, ठीक है। अगला प्रश्न आप लोग के सामने है, भारत का सबसे पूर्वी देशांतर कौन सा है? ठीक है, तो इसमें आपको लिखना है संतानवे डिग्री और पच्चीस मिनट पूर्वी देशांतर। क्या लिखना है? इसको डिग्री पढ़ा जाता है और ये जो आपको कॉमा जैसे दिख रहा है इसको मिनट पढ़ा जाता है। अगला प्रश्न है, उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, बिहार, पश्चिम बंगाल और सिक्किम की सीमाएं किस देश को छूती हैं? ठीक है, तो डियर स्टूडेंट इसमें जब आप मैप देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि ये तीनों सीमाएं, ठीक है, जो जितने भी देश हैं किस देश की सीमा को छूती हैं, तो नेपाल को छूती हैं। ठीक है, क्या हो जाएगा करेक्ट उत्तर डियर स्टूडेंट? यहाँ पे नेपाल हो जाएगा। अगला है आप लोग के पास प्रश्न, क्या लिखा है? ग्रीष्म, देखिए ग्रीष्म अवकाश में आप यदि कावारत्ती जाना चाहते हैं तो किस केंद्र शासित क्षेत्र में जाएंगे? इसका सीधा सीधा मतलब है कि जो कावारत्ती है किस केंद्र शासित प्रदेश में है, तो इसका उत्तर हो जाएगा लक्षद्वीप में है। कहाँ है? लक्षद्वीप में है। अगला प्रश्न है, मेरे मित्र एक ऐसे देश के निवासी हैं जिस देश की सीमा भारत के साथ नहीं लगती, आप बताइए वह देश कौन सा है? तो आपको पता है भारत की सीमा भूटान से लगती है, ठीक है, बांग्लादेश से लगती है, नेपाल से लगती है। तो जो आपका जो करेक्ट उत्तर हो जाएगा स्टूडेंट वो हो जाएगा तजाकिस्तान। क्या हो जाएगा? तजाकिस्तान। तजाकिस्तान से भारत की सीमा नहीं लगती है, याद रखिएगा। अगला है, भारत किस महाद्वीप का हिस्सा है? तो भारत एशिया महाद्वीप का हिस्सा है। दो हज़ार तेईस में ये प्रश्न आया है।
चलते हैं अगले प्रश्नों पे। तो अगला प्रश्न आपका है डियर स्टूडेंट, रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए में पहला प्रश्न है आप लोग के सामने, भारत कौन से गोलार्ध में स्थित है? तो भारत उत्तरी गोलार्ध में स्थित है, आपको उत्तरी लिखना है। इसके बाद भारतीय संघ राज्य का सबसे दक्षिण बिंदु को क्या कहा जाता है? तो आपको पता है इंदिरा बिंदु कहा जाता है। क्या लिखना है आपको? इंदिरा बिंदु, ठीक है, इंदिरा, इसके बाद बिंदु। भारत विश्व का कौन सा बड़ा देश है? तो सातवां बड़ा देश है, ठीक है, सातवां आपको लिखना है डियर स्टूडेंट यहाँ पे। अगला प्रश्न आप लोग के सामने है, दक्षिण का पठार हिंद महासागर में फैला हुआ है, ठीक है, तो इसमें आपको लिखना है शीर्षवत फैला हुआ है। क्या फैला हुआ है, कैसे फैला हुआ है? शीर्षव्रत, ठीक है, शीर्षवत ये लिखना है, ठीक है। अगला है, गुजरात से अरुणाचल प्रदेश के स्थानीय समय में कितने घंटे का अंतर है? तो डियर स्टूडेंट दो घंटे का अंतर है। आपको पता होगा सबसे पहले सूर्य कहाँ निकाल निकलता है भारत में? तो अरुणाचल प्रदेश में। भारत और श्रीलंका के बीच कौन सी खाड़ी है? तो मन्नार की खाड़ी है। किसकी खाड़ी है डियर स्टूडेंट? मन्नार की खाड़ी, ठीक है। अब चलते हैं कुछ और प्रश्नों पर। अगला आपका क्वेश्चन है, सत्य और असत्य बताइए, ठीक है। भारतीय भूखंड एशिया महाद्वीप के पूर्व और पश्चिम में स्थित है। जो भारत है एशिया महाद्वीप के कहाँ स्थित है? पूर्व और पश्चिम में स्थित है। तो ये स्टेटमेंट आपका सही है। क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा राज्य मध्य प्रदेश है। तो आपको पता होगा क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा राज्य राजस्थान है, ना कि मध्य प्रदेश, ठीक है, तो गलत हो जाएगा। दक्षिण में समुद्र पार हमारे पड़ोसी दो द्वीप समूह राष्ट्र श्रीलंका और मालदीव हैं। देखिए जब आप मैप में देखेंगे तो दक्षिण में क्या क्या है? श्रीलंका और मालदीव हैं, बिल्कुल सही बात है। भारत में पूर्व पश्चिम का विस्तार उत्तर दक्षिण के विस्तार की अपेक्षा अधिक प्रतीत होता है, ठीक है, तो ये भी क्या है? असत्य है। अगला है, अक्षांश का प्रभाव दक्षिण से उत्तर की ओर दिन रात की अवधि पर पड़ता है, ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। इसके बाद डियर स्टूडेंट हम देखते हैं सही जोड़ी। तो विश्व का सबसे बड़ा देश, आपको पता है विश्व का सबसे बड़ा देश क्या है? रूस है। विश्व का पांचवा सबसे बड़ा देश, तो पांचवा सबसे बड़ा देश कौन सा है डियर स्टूडेंट? विश्व का पांचवा सबसे बड़ा देश है ब्राजील, ठीक है। कन्याकुमारी, कन्याकुमारी कहाँ है डियर स्टूडेंट? तो कन्याकुमारी है आपका तमिलनाडु में, ठीक है। भारत के उत्तर पश्चिम में क्या स्थित है? देखिए भारत के उत्तर पश्चिम में क्या स्थित है ये आपको बताना है। तो भारत के उत्तर पश्चिम में आपको पता होगा पाकिस्तान स्थित है, और बचा जो आपका तो इसको यहाँ से मिला देना है, ठीक है।
इसके बाद हम चलते हैं डियर स्टूडेंट, एक शब्द या एक वाक्य में उत्तर दीजिए। तो पहला प्रश्न है आप लोग के सामने, क्या लिखा है, कर्क रेखा भारत को कितने भागों में बांटती है? ठीक है, तो भारत को कितने भागों में बांटती है? दो भागों में बांटती है। भारत उत्तरी गोलार्ध में एशिया महाद्वीप की किस भाग में स्थित है? तो इसमें आपको लिखना है दक्षिणी भाग में। कहाँ, कौन से भाग में? दक्षिणी भाग में। ठीक है, अगला प्रश्न है भारत का क्षेत्रफल लिखिए। तो आपको इसमें लिखना है डियर स्टूडेंट, भारत का क्षेत्रफल जब भी पूछे तो इसमें लिखना है बत्तीस दशमलव आठ, ठीक है, बत्तीस दशमलव आठ लाख वर्ग किलोमीटर, वर्ग किलोमीटर ये लिखना है। ठीक है, अगला प्रश्न है भारत की स्थल सीमा कितनी है? तो आपको लिखना है पंद्रह हज़ार दो सौ किलोमीटर। कितना लिखना है? पंद्रह हज़ार दो सौ किलोमीटर। ठीक है, अगला प्रश्न है भारतीय उपमहाद्वीप का प्राचीनतम भूभाग कौन सा है? तो इसमें आपको लिखना है विशाल प्रायद्वीप। ठीक है, आप आंसर मैच कर सकते हैं, सारे आंसर सही। अब हम चलते हैं सीधा अति लघु उत्तरीय वाले प्रश्नों पे। अब हम सीधा चलते हैं डियर स्टूडेंट अति लघु उत्तरीय प्रश्न पर। मैं आपको बताना चाहूँगा इस चैप्टर से एक लग अति लघु उत्तरीय प्रश्न पक्का आपके एग्जाम में आएगा हंड्रेड परसेंट। तो कौन कौन से क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है देखिए। पहला प्रश्न है भारतीय संघ का राज्य सबसे दक्षिणी बिंदु किसे कहा जाता है, यह कब जलमग्न हो गया था? ठीक है, तो आपको क्या लिखना है, इंदिरा बिंदु को कहा जाता है। ठीक है, इंदिरा बिंदु को कहा जाता है दक्षिणी बिंदु। और 2004 में जब सुनामी आई थी तो उसके लहरों लहरों के कारण यह क्या हो गया था, जलमग्न हो गया था। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इसको जरूर तैयार कर लीजिए। इसके बाद चलते हैं अगले प्रश्न पे। तो अगला प्रश्न भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, क्या लिखा हुआ है, कब और किस नहर के खुलने से भारत और यूरोप के बीच की दूरी कम हो गई? तो इसमें आपको लिखना है अठारह सौ उनहत्तर में सुएज नहर के खुलने से भारत और यूरोप के बीच की दूरी सात हज़ार किलोमीटर कम हो गई। अगला जो आपका इंपॉर्टेंट प्रश्न है, अरब सागर तथा बंगाल की खाड़ी में स्थित द्वीप समूह के नाम बताइए, दक्षिणी में कौन-कौन से द्वीपी हमारे देश पड़ोसी हैं? ठीक है, तो आपको लिखना है अरब सागर में द्वीप समूह लक्षद्वीप, बंगाल की खाड़ी, ठीक है, और बंगाल की खाड़ी में स्थित द्वीप समूह अंडमान एवं निकोबार, दक्षिण में पड़ोसी द्वीपीय देश श्रीलंका व मालदीव है। ठीक है, क्या लिखना है, अरब सागर में लक्षद्वीप, बंगाल की खाड़ी में द्वीप समूह अंडमान एवं निकोबार और पड़ोसी देश, ठीक है, दक्षिण में श्रीलंका व मालदीव। उन देशों के नाम बताइए जो क्षेत्रफल में भारत से बड़े हैं। तो सबसे बड़ा है रूस, इसके बाद कनाडा, उसके बाद संयुक्त राज्य अमेरिका, फिर चीन, फिर ब्राज़ील, फिर ऑस्ट्रेलिया और सातवें नंबर पे आता है भारत।
अगला प्रश्न है, हमारे उत्तर पश्चिम, उत्तरी तथा उत्तर पूर्वी पड़ोसी देशों के नाम बताइए। तो देखिए आपको क्या लिखना है, भारत की भूमि की सीमाएँ उत्तर पश्चिम में पाकिस्तान, याद रखना है उत्तर पश्चिम में पाकिस्तान और अफगानिस्तान के साथ, ठीक है। इसके बाद उत्तर चीन, नेपाल और भूटान के साथ तथा पूर्व में म्यांमार, म्यांमार व बांग्लादेश के साथ है, ठीक है। ये आपको याद रखना है, ठीक है स्टूडेंट। याद रखिएगा जितने आपके अति लघु उत्तरीय प्रश्न हैं, यदि किसी चैप्टर से आने वाले हैं तो उन चैप्टर के सारे अति लघु उत्तरीय आपसे आना चाहिए, क्योंकि किसी भी सेट में कोई भी क्वेश्चन आपके पूछा जा सकता है। अगला प्रश्न है, देखिए क्या लिखा हुआ है, भारत के किन किन राज्यों से कर्क रेखा गुजरते हैं उनके नाम बताइए। 2023 में पूछा गया है, राजस्थान, गुजरात, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, मिजोरम और पश्चिम बंगाल और त्रिपुरा, ये आपको याद रखना है। तीन सागरों पर स्थित स्थान का नाम लिखिए, इन सागरों के नाम भी बताइए, ठीक है। सागरों पर स्थित स्थानों के नाम, तो आपको क्या लिखना है, दक्षिणी छोर कन्याकुमारी स्थान तमिलनाडु राज्य में तीन सागरों पर स्थित है। इन सागरों के नाम है हिंद महासागर, अरब सागर और बंगाल की खाड़ी, ठीक है। भारत की भौगोलिक स्थिति बताइए, ये क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसको जरूर तैयार कर लीजिएगा, ठीक है। इसके बाद जो आपके अगले प्रश्न हैं वो ये रहे, क्या लिखा हुआ है, भारतीय उपमहाद्वीप में कौन-कौन से देश हैं। तो कौन-कौन से देश हैं, तो पाकिस्तान, नेपाल, भूटान, बांग्लादेश, म्यांमार, श्रीलंका और मालदीव, ठीक है। क्षेत्रफल के आधार पर सबसे बड़ा एवं सबसे छोटा राज्य कौन सा है, तो सबसे बड़ा राज्य राजस्थान और सबसे छोटा राज्य गोवा, ये आपको याद करना है। कौन से राज्य अंतर्राष्ट्रीय सीमा तथा समुद्र तट को स्पर्श नहीं करते, तो ये आपके सामने उत्तर रहा, इसको भी तैयार कर लीजिएगा। कितने राज्य और केंद्र शासित प्रदेश हैं, तो 28 राज्य और 8 केंद्र शासित प्रदेश हैं, ठीक है। इसके बाद आपका जो दो और क्वेश्चन बचे, पहला क्वेश्चन है भारत के तीन और विस्तृत जल राशियों के नाम लिखिए। तो आपको क्या लिखना है, पूर्व में बंगाल की खाड़ी, पश्चिम में अरब सागर और दक्षिण में हिंद महासागर। तो ये सारे अति लघुत्तरीय आपको तैयार करना है। इसके बाद स्टूडेंट मैं आपको बताना चाहूँगा एक लघुत्तरीय प्रश्न भी इस चैप्टर से आएगा, तो सारे लघुत्तरीय प्रश्न आपको तैयार करने हैं, एक पक्का आपके एग्जाम में देखने को मिलेगा, मतलब दो आएंगे, एक करना रहेगा आपको। पहला प्रश्न है भारत को एक उपमहाद्वीप क्यों कहा जाता है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको आपको तैयार करना है। इसके बाद अगला नंबर जो आपका है ये रहा, क्या लिखा है, सूर्योदय अरुणाचल प्रदेश के पूर्वी भाग में गुजरात के पश्चिमी भाग की अपेक्षा दो घंटे पहले क्यों होता है, जबकि दोनों राज्य में एक बड़ी ही समय दर्शाती है, ठीक है, इसको आपको तैयार करना है।
इसके बाद आपको याद करना है क्वेश्चन नंबर पाँच, कन्याकुमारी और कश्मीर में दिन रात की अवधि में अंतर क्यों है, ये प्रश्न तैयार करना है। इसके बाद डियर स्टूडेंट आपको तैयार करना है भारत की ग्लोब, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट नहीं है। इसके बाद देखिए स्टूडेंट आपसे इस चैप्टर में जो पढ़ना है तो ये क्वेश्चन पढ़ना है क्वेश्चन नंबर तीन, भारत की भौगोलिक स्थिति का महत्व समझाइए। और इसके बाद आपको केवल मैप पढ़ना है। मैप में जैसे आपको कर्क रेखा दर्शाने को बोल दिया तो आपको दर्शाना पड़ेगा कि कर्क रेखा ये आपके सामने दिख रही है, ठीक है, ये कर्क रेखा हो गई। इसके बाद आपको क्या दर्शाना है, बंगाल की खाड़ी, अंडमान निकोबार और अरब सागर। तो आप देख सकते हैं ये आपकी बंगाल की खाड़ी हो गई यहाँ पे, ठीक है। और इसके बाद आपको अरब सागर दर्शाना है तो ये हो गया आपका, ठीक है, पश्चिमी साइड में। और इसके बाद एक और जो आपको दर्शाना था, क्या दर्शाना था, अंडमान निकोबार द्वीप समूह। तो अंडमान निकोबार द्वीप समूह भी आपको कहाँ पे दर्शा देना है, आप देख सकते हैं, ठीक है। तो इस तरह से आपको मैप जो है डियर स्टूडेंट जरूर, ये अंडमान निकोबार द्वीप समूह रहा, मैप जरूर अच्छे से प्रिपेयर कर लेना है, ठीक है। अब हम सीधा चलते हैं डियर स्टूडेंट अगले चैप्टर पे, ठीक है। इसको भी आप देख लीजिएगा, ये भी पूछा जा सकता है एग्जाम में, ठीक है, दर्शाने को मैप में। अगला जो आपका चैप्टर है ना वो है अध्याय सात, भारत का भौतिक स्वरूप। तो इस चैप्टर से भी कितने नंबर का क्वेश्चन आएगा, तो इस क्वेश्चन, इस चैप्टर से डियर स्टूडेंट चार नंबर का केवल एक क्वेश्चन आएगा। तो आप इस चैप्टर से यदि चाहें तो ये जो आपके ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है इसको स्किप कर सकते हैं, क्योंकि ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन इस चैप्टर से नहीं पूछा जाएगा। हम सीधा चलते हैं डियर स्टूडेंट आपके, ठीक है, लॉन्ग आंसर पे, जो कि आपके एग्जाम में आएगा। तो पहला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपका, बांगर व खादर में अंतर स्पष्ट कीजिए, वीवीआई, ठीक है, नाइन्टी परसेंट चांस है इस प्रश्न के आने के आपके एग्जाम में, ठीक है। तो चलिए इसके बाद जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है वो है पूर्वी घाट तथा पश्चिमी घाट में अंतर स्पष्ट कीजिए। सारे अंतर आपको तैयार कर लेना है। इसके बाद तीसरा अंतर है आंतरिक हिमालय और निम्न हिमालय में अंतर स्पष्ट कीजिए। इसको भी आप अच्छे से स्क्रीनशॉट लेके तैयार कर लीजिए, ठीक है। इसके बाद अगला जो अंतर है मालवा का पठार एवं दक्कन के पठार में अंतर स्पष्ट कीजिए, ये अंतर तैयार करना है। और एक और तैयार करना है आपको क्वेश्चन, प्रवाल से आप क्या समझते हैं, 2022 में आ चुका है। तो डियर स्टूडेंट यदि आप ये पांच प्रश्न तैयार कर लेते हैं तो डेफिनेटली आपके एग्जाम में पूछा जाएगा और चार नंबर में इस चैप्टर से क्वेश्चन आने हैं तो चार नंबर में पूछा जाएगा। एक अंतर आपके एग्जाम में जरूर आएगा, तो सारे अंतर आप अच्छे से तैयार कर लीजिए, ठीक है। इसके बाद इस चैप्टर से जो मोस्ट क्वेश्चन है वो है आपको मैप में दर्शाना। जैसे क्या क्या दर्शाना आप देख सकते हैं, इस मैप में आपको क्या क्या दर्शाया गया है। तो म्यांमार कहाँ पे है, ठीक है, बंगाल की खाड़ी कहाँ पे है, चिल्का झील कहाँ पे है, लक्षद्वीप कहाँ पे है, अरब सागर कहाँ पे है, ठीक है। पहले आप इसको देख लीजिए स्क्रीनशॉट लेके क्या क्या आपको दर्शाना है और इसके बाद कहाँ कहाँ पे दर्शाना है, इस मैप का आप अच्छे से स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ठीक है। और इसको भी अच्छे से तैयार कर लीजिए क्योंकि एक मैप आपके एग्जाम में ज़रूर देखने को मिलेगा।
तो डियर स्टूडेंट, मैं उम्मीद करता हूँ ये सारे क्वेश्चन आप देख लिए होंगे और सारे क्वेश्चन को आप अच्छे से प्रिपेयर कर लेंगे। डेफिनेटली इस वीडियो से आपको 10 नंबर का फ़ायदा होने वाला है। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन प्रेस करें, दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।